आप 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 लोगों को एक और फैनेंशल अकाउंटिंग क्लास में खुशामदीद कहता है दोस्तों आज की इस क्लास में हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट्स विद रिस्पेक्ट टू टेबिट एंड क्रेडिट के ऊपर बात करेंगे यह discussion हमारी पिछले lesson में भी थी पिछले lesson में मैंने आपको बताया था कि rules for debit and credit क्या होते हैं इस lecture के अंदर हम एक example लेंगे और with the help of this example मैं आप लोगों को कैसे समझाऊंगा कि कैसे मतलब debit होता है और कैसे credit होता है पिछले lecture के अंदर हम लोग बात कर रहे थे accounting equation के बारे में और accounting equation के हवाले से मैंने एक example आप लोगों के साथ share की थी और at the end मैंने आपको ये भी बताया था कि आप लोग इसकी दो exercises भी है लिंक उनका मैंने description के अंदर डाल दिया है आप लोग वो download कीजिए और उनकी practice कीजिए क्योंकि accounting का जो subject है वो महत तो नहीं है लेकिन इसके लिए भी practice की ज़रूर होता है और वैसे भी एक हमारे पास बहुत मशूर कहावत है कि practice makes a man profit इसके साथ साथ हम लोग ने rules of debit and credit भी देखा था और आज की इस lecture के अंदर हम लोग वही rules of debit and credit को आगे continue करेंगे और मैं आप लोगों के साथ एक example share करूँगा और आज के lesson का भी वही है जो मैं आपसे example share करूँगा वो भी और साथ इसकी exercise file भी मैंने description के अंदर link डाल दिया आप लोग उस link पे जाएए वहाँ से वो download किजी और उसकी practice किजी और financial accounting को अच्छे से secure साथ साथ हम लोग flow of transaction के उपर भी बात करेंगे तो आईए हम लोग अपने वही main जैसे हम लोग as usual अपने हर lecture का अगाज करते हैं मैं एक quotation आप लोगों से share करता हूँ तो आज की जो quotation है वो कनेंथन ले की लिखी हुई है जिसमें वो कहती है कि agraphic accounting does not mean illegal accounting के जब बाती होना accounting के अंदर इसका मखलब यह नहीं है के you are doing something illegal with this quotation आज की हम lecture की बाकाईड आगाज करते हैं जैसे के मैंने आपको पहले बताया के हम लोग एक मिसाल के जरी है आज rule for debit and credit को सीखेंगे मिसाल क्या है the following transactions are related to small traders and for the month of March तीस्टे महीने की transaction है 2nd है purchase goods for cash RF 40,000 3rd purchase goods on credit from its big traders RF 57,000 और 4th second last transaction is sold goods for cash RF 5 और इसके बाद last जो हमारी transaction है purchase of office equipment for business RF 4,000 तो आईए दोस्तों अब हम लोग इसको देखते हैं कि हमने कैसे इसको rule of debit and credit है मतलब कब effect increase हो रहे हैं कब liabilities increase हो रहे हैं कब liabilities decrease हो रहे हैं देखेंगे कि वो दो accounts जाहे हैं हमारे जो main accounts हैं मतलब efforts, liabilities, expenses और income वो किस category में fall करते हैं और उसके बाद हम देखेंगे क्या वो increase हो रहा है यह decrease हो रहा है और फिर हम debit की amount लिखेंगे और फिर credit की हैं In this transaction हम लोगों ने देखा कि हमारे पर दो account involved हैं एक cash का, एक capital का है, cash effect है, जो capital है वो हमारा equity का है तो हमने cash लिखा, account में effect लिखा, आप देखें, effect हमारा increase हो रहा है तो इसलिए यह debit side में मैंने RF 95,000 लिख दिया उसके बाद हमारा capital है, capital equity के अंदर आता है, equity जो है, वो भी हमारी increase हो रही है और वो भी 95,000 लिख दिया और हमने रूल यही पढ़ाता है, when equity is increase, it will be credit इसके बाद हमारी जो next transaction है, वो है हमारी purchase good for cash RF 40,000 अब इसके अंदर भी हमने सबसे पहली यही देखने है, कौन-कौन से दो account involved है, एक purchase का है और दूसरा cash का है, purchase का जो account है, expense का account consider किया जाता है, expense increase हो रहे हैं, तो वो 40,000 लिख दिया, उसके बाद हमारा cash का account है, cash effect के अंदर belong करता है, cash जो होगा decrease हो रहा है इसके बाद हमारी third transaction है, third transaction जो है, वो है, he purchase goods on credit from Mr. Big Traded RF 57,000, 57,000 के हमने चीज़ें खरीद की हैं, लेकिन वो उधार पे हैं, इसके अगेंस्ट भी हमारे पर दो account पन गए हैं, एक purchase का और एक payable का, अब जो purchase का account है, वो हमारा खर्चा consider किया जाता है, expense, यह increase हो रहा है, तो debit side में उसकी amount लिके जाएगी, और जो हमारा payable, यह हमारा liability can filter किया जाता है, और जब liability increase होती है, तो वो credit side में लिकी जाती है, इसके बाद जो है, हमारा fourth second life transaction है, वो फोर्ड गुट पर cash है, लेकिन cash हमारे पाफ आ रहा है और चीफें जा रही है, तो fourth number one जो transaction है, इसके against जो ह accounting war ने एक fail का है, और एक cash का है, cash जो हमारे पाफ आ रहा है और चीफें जा रही है तो वो fail या revenue का है, cash जो फेड़ पे बिलॉंग करता है, effect increase हो रहे हैं, तो five thousand जो हमारा debit side में आ जाता है, इसके साथ fail है, वो revenue में आता है, revenue जो हमारा increase होता है, तो वो credit side में आता है, तो हमन जा रहा है, तो हमारा credit होगा, बलब दो account है, एक cash है, और एक office equipment है, या purchase है, purchase है, या office equipment, या हमारा effect है, और ये increase हो रहे हैं, तो debit side में आ गया, और इसको हम ऐवा expense भी लेएक्ट है थे, अगर हम expense लेते हैं, तब ही वो increase हो रहे हैं, और 4,000 हमारा debit side में आना था, cash है, cash भी हम हमारा degrees हो रहा है, और एसट जब degrees होती हैं, तो वो हमारा credit side, दोस्तों, ये था rules of debit and credit, क्रेडिट के कैसे, जब कोई चीव increase होगी, तो हम debit करेंगे, और कैसे, जब कोई चीव decrease होगी, तो हम उसको credit करेंगे, ये था rule of debit and credit, उमीद है, आप लोगों को समझा आगे होगा, इस के बाद जो हमारा आज की, इस class का जो next है, वो है flow of transaction, हमने ये देखना है कि transaction का flow है, वो क्या है, transaction का flow हमारा event पर start होता है, event पर बाद कोई भी ऐसा transaction भी हो सकती है, कोई monetary term, event भी हो सकता है, इसके बाद जो हमारा second point पर आता है, वो है voucher, voucher का है, जो तहरीरी फ़बूत है, जो occur हुआ है, means to say, we are purchasing a mobile phone, it means that is the event, ठीक है, और जो हमें वो मोबाइल की रफीद मिलेगी, that is the voucher of that event, इसके बाद हमारा पर general journal है, general journal के अंदर हम सारी vouchers को record करते हैं, और अपनी सारी entries करते हैं, और with the help of this journal, या जो हमारे पाफ entries होती है, हम उनको ledgers के अंदर post करते हैं, ledger या ledger जो है, वो एक separate card है of each transaction, means to say, हम sale का एक अलग ledger, purchase का एक अलग ledger, मुनाफिक का एक अलग ledger, या capital फर्माए का एक अलग ledger, इस्टर मुक्तिफ किसम के ledger हो सकते हैं, और with the help of this ledger, we have make a trial balance, trial balance, at the end of the year, at the end of the accounting period, we have take a balance of our ledger, this is also known as the trial balance, तो हम trial balance बनाते हैं, trial balance है जो है, फिर आगे हम दूस्टेक्मेंट बनाते हैं, एक को हम profit law of account कहते हैं और दूस्टा बैलेंस, यह दो हमारी financial statements की भी konfitter की जाते हैं, दोस्तों, यह है हमारा flow of transaction, from the coming lecture, या from the next lecture, we have discussed more detail on the given topics, event, voucher, journal, ledger, trial balance, and profitable and balance sheet in detail, तो till this next lecture, keep touch, virtual student support, service YouTube channel, and keep touch the financial accounting, video, and keep touch the exercise file, which I have been given in the description link, and download it, and practice it, and take care, Allah Hafif.